दिल्ली के दुलरुआ Arvind Kejriwal गुरु फंस चुके हैं। गुजरात की कोर्ट ने पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना उनके ऊपर लगाया है। सोचिए कि जुर्माना इतना बड़ा है तो जुर्म कितना बड़ा होगा। जुर्म ये था केजरीवाल का कि पीएमओ के पिन किए हुए थे, पीएम की Degree मांग मांग के एकदम धान बो दिए थे, जबकि पहले से ही सबको साफ साफ पता है कि पीएम के पास एंटायर पॉलिटिकल साइंस की Degree है। हाँ, मानव सभ्यता में ये इस सब्जेक्ट की Degree किसी और स्टूडेंट को मिली है या नहीं, इस पर विद्वानों में मतभेद है। इसके अलावा पीएम की एक और Degree सार्वजनिक रूप से दिखाई जा चुकी है, लेकिन केजरीवाल हैं कि मान के ही नहीं दे रहे हैं। और चिड़िया का बच्चा भी इतना ज़्यादा कीड़ा नहीं मांगता है जितना केजरीवाल Degree मांग रहे हैं। दिल्ली की जनता ने केजरीवाल को जिस काम के लिए चुना था वो काम तो ये छोड़ के बैठे हुए हैं। अरे भाई, मूवी रिव्यू का काम, मूवी रिव्यू छोड़ दिया है, Degree रिव्यू करने में लग गए हैं और जगह जगह पोस्टर लगवा रहे हैं कि देश का पीएम पढ़ा लिखा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अरे भाई, कैसा सवाल है ये? मेरा मतलब बहुविकल्पीय सवाल है या विस्तृत उत्तरीय सवाल है? एक नंबर का है कि दस नंबर का है? पूरी बात बताया करो यार। लोग इस बात पर भी सवाल उठाते हैं कि पीएम मोदी के साथ पढ़ने वाले किसी स्टूडेंट या उनको पढ़ाने वाले किसी टीचर की जानकारी अभी तक उपलब्ध क्यों नहीं है।
ये भगवान क्या जुल्म है।
और ये भी पूछते हैं कि पीएम के पास हर मौके की फ़ोटो है बचपन से लेकर आज तक, लेकिन उनकी वो कॉलेज में Degree लेने के साथ वो टोपी उछालने की फ़ोटो अभी तक सोशल मीडिया पर क्यों नहीं आई है। ऐसे वाहियात और बेतुके सवाल लोग पूछते रहते हैं कि देश के सर्वोच्च पद पर बैठे हुए आदमी को अपनी Degree के बारे में, मैरिटल स्टेटस के बारे में पारदर्शिता रखनी चाहिए, इसीलिए चुनाव लड़ते वक्त चुनाव आयोग के सामने ये सारी जानकारी जमा की जाती है। पता नहीं यार इन लोगों को कौन समझाए, क्वेश्चन पूछते रहते हैं।
Your question?
मुझे तो लगता है कि ये क्वेश्चन मार्क वाला जो निशान है ना, यही बैन कर देना चाहिए। बैटमैन ने क्वेश्चन मार्क वाले जोकर के साथ क्या किया था याद है ना?
Good question.
ये बार बार ऐसे Degree दिखाने को कह रहे हैं, पुलिस इनको पकड़ के थर्ड Degree दिखा देगी तो फिर बोलने लगेंगे। अरे देखो दुनिया आज कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। एक ज़माना था कि जब Degree में नंबर कम आने पर माँ बाप कूट दिया करते थे अपने बच्चों को। आज ज़माना उलट चुका है। आज अगर किसी बच्चे के कम नंबर आते हैं और उसका बाप उसको पीटने लगे तो मोटिवेशनल स्पीकर आके उस बाप को ही कूट देंगे कि क्यों मोरल डाउन कर रहे हो हमारे बेटे का। ये पीस ऑफ पेपर किसी बच्चे का फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकता। और ऐसे समय में, आज के समय में ये बार बार कह रहे हैं Degree दिखाओ। सारे बड़े और कामयाब लोग Degree की परवाह नहीं करते हैं। कॉलेज ड्रॉप आउट हैं कितने सारे लोग। हो सकता है अभी बीजेपी की IT cell ये अफवाह भी उड़ा दे कि Degree मांग कर देश का मनोबल गिराया जा रहा है। लोग हैं बातें बना रहे हैं, कह रहे हैं कि अभी पीएम भी कहने लगे कि हम कागज़ नहीं दिखाएंगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि जब 30-40 साल पुरानी Degree ये दिखा नहीं पा रहे हैं और प्लानिंग कर रहे हैं कि एनआरसी कानून लाके लोग अपना पाषाणकालीन पुश्तैनी कागजात ढूंढ के दिखाएंगे, बताओ ये कैसा बचपना है।
इन लोगों को भी थर्ड Degree मिलनी ही चाहिए। देखो, Degree के लिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे यहाँ यूपी में पाँच हज़ार रुपये दे दो, इंटर की, ग्रेजुएशन की, हर तरह की Degree मिल जाती है। दस हज़ार दे दो तो पीएचडी भी करवा देंगे भाई। ये सब जुल्मो सितम देख के मेरा तो बुखार 104 Degree हो गया। देखो पसीना आ रहा है ना। अच्छा आप बताइएगा कमेंट करके कि परीक्षा पर चर्चा करने के लिए हर बार Degree दिखाना ज़रूरी है क्या?
ये झूठ है झूठ है झूठ है।